Dear friends, आप सब लोग का मेरे YouTube channel AtoZfineart पे स्वागत है। फ्रेंड्स, प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि नोटिफिकेशंस आप लोग को मेरी वीडियो की मिलती रहे। फ्रेंड्स, आपको मालूम होगा कि ये चैनल जो है NTA UGC NET paper 1 के लिए बनाया गया है। तो जैसा कि मैं Teaching aptitude के पहले वीडियो डाल दी थी, ये देखिए Teaching aptitude का पार्ट 1 डाल दी थी और साथ ही साथ इसके हम पार्ट 2 भी आप लोग के सामने लेके आए थे, जिसमें हमने निदानात्मक कार्य यानी कि शिक्षण चरों के कार्य के बारे में बात किए थे। और पहले वाले, अ, पार्ट 1 में हम Teaching का मीनिंग क्या होता है और साथ ही साथ कुछ Teaching के बारे में, अ, लिटरेचर लोग क्या बोले हैं, जैसे जॉन ब्रूबेकर ने क्या बोला है, ये सब के बारे में हम चर्चा किए थे। तो आज हम जो रह गया था पर्सपेक्टिव फंक्शंस और इवैल्यूएशंस फंक्शंस की चर्चा मैं नहीं की, की थी क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जा रही थी। तो आज हम इसके बारे में बात करेंगे और आगे भी कुछ टॉपिक्स देखेंगे। तो वीडियो को प्लीज़ अंत तक देखें और पसंद आए तो LIKE करें, अपने दोस्त के साथ इसे SHARE भी करें। तो फ्रेंड्स, ये बुक रही लूसेंट की, इसी से मैं आप लोग को पढ़ा रही हूँ। अगर आप लोग भी परचेस करना चाहते हैं तो परचेस कर लें, ये बुक काफ़ी अच्छी है। तो कल हमने डायग्नोस्टिक्स के बारे में बात की थी, डायग्नोस्टिक फंक्शंस के बारे में, जो कि पहला नंबर था, और आज हम सेकंड नंबर यानी कि उपचारात्मक कार्य प्रिस्क्रिप्टिव के बारे में बात करेंगे। तो प्रिस्क्रिप्टिव क्या होता है? इस प्रक्रिया के अंतर्गत अग्रलिखित कार्यों का संपादन करना होता है। और एक बात और मैं कह दूं कि ये जो लूसेंट वाली बुक है ये दोनों लैंग्वेज में उपलब्ध है, हिंदी में भी मिल जाती है और इंग्लिश में भी मिल जाती है। जिनको जो लैंग्वेज सुविधा लगे वो अपने सुविधा के अनुसार परचेस कर सकते हैं। <clears throat> तो उपचारात्मक कार्य में हम पहला देख लेंगे क्या कह रहे हैं, उचित विषय वस्तु अथवा शिक्षण सामग्री का चयन और उसका उचित शिक्षण इकाइयों में विभाजन एवं संगठन। That means कि उपचारात्मक कार्य में जो भी विषय वस्तु है वो सब आएंगे और जो भी शिक्षण सामग्री का चयन है वो आएंगे, और उस शिक्षण सामग्री का उचित शिक्षण देना भी जरूरी है। मान लीजिए कि अभी मेरे पास ये बुक है और इस बुक से मैं आपको पढ़ा रही हूँ, बट पढ़ाने की जो शैली है मेरी वो कैसी है, क्या मैं जो डिलीवर लेक्चर आप लोग को कर रही हूँ वो लेक्चर आप समझ पा रहे हैं या नहीं समझ पा रहे हैं। और ये चैप्टर जो है Teaching aptitude का, ये लगभग तीस पेज जैसा कुछ है, तो क्या मैं इसे एक ही दिन में ख़त्म कर दे रही हूँ या फिर इसे धीरे-धीरे ख़त्म कर रही हूँ। तो ये सब भी इम्पॉर्टेंट है। अगर मान लीजिए मैं Teaching aptitude आप लोग को एक ही दिन में, अ, डिलीवर कर दूँ उतने सारे पेजेस और तीन घंटे का वीडियो बना दूँ तो कोई मतलब नहीं है, क्योंकि आप समझ में, समझ नहीं पाएंगे। इसलिए यहाँ पे कहा गया है इकाइयों में विभाजन, यानी कि ये बुक में बहुत सारे चैप्टर हैं। इस बुक में दस चैप्टर आप लोग को मालूम है, एक reasoning ability, analogical reasoning, syllogism, फिर नॉर्मल रीजनिंग जो न्यूमेरिकल रीजनिंग होती है, डी आई होते हैं, फिर आपके Teaching aptitude, रिसर्च Aptitude, इत बहुत सारे इसमें यानी कि दस चीज़ से क्वेश्चंस पूछा जाता है पेपर वन में। तो सब तो हम एक ही दिन में नहीं पढ़ा सकते हैं और पढ़ाना उचित भी नहीं है। तो वही हुआ इकाइयों में विभाजन। तो यही मैं विभाजन की हूँ कि Teaching aptitude पहले पढ़ा रही हूँ और उसे भी पार्ट बाय पार्ट पढ़ा रही हूँ ताकि आप लोग को अच्छे से समझ में आ जाए। Teaching aptitude को भी मैं यूनिट में बांध दी हूँ। <clears throat> दूसरा है विद्यार्थी और अध्यापक के बीच चलने वाली उपयोगी अंतःक्रिया के लिए विद्यार्थियों से आवश्यक सहयोग लेना। जैसे अगर मैं कुछ पढ़ा रही हूँ और अगर आप लोग हमारे सामने होते, ये तो मेरा ऑनलाइन चैनल है, बट अगर मान लीजिए कि मैं कहीं पे कोचिंग करवा रही हूँ या फिर किसी स्कूल, सॉरी नॉट स्कूल, किसी यूनिवर्सिटी में लेक्चर डिलीवर कर रही हूँ या स्कूल भी हो सकता है, कहीं भी मैं लेक्चर डिलीवर कर रही हूँ या पढ़ा रही हूँ, तो विद्यार्थियों से भी सहयोग ले सकती हूँ। कहने का मतलब कि मान लीजिए कि मुझे कोई चार्ट बनाना है, जैसे एग्जाम्पल में हम यही रख लेते हैं, हाँ मान लीजिए ये एक चार्ट, आप इसको समझ लीजिए फॉर एग्जांपल। अब ये चार्ट मुझे बनाना है, तो ये चार्ट बनाने में मैं अपना टाइम क्यों वेस्ट करूँ, तो कोई भी एक स्टूडेंट को मैं ये काम दे सकती हूँ कि वो इस चार्ट को बना के लेके आए, ताकि इससे क्या होगा, मैं उस समय में कुछ अलग काम कर सकती हूँ और इससे स्टूडेंट का भी एक अच्छा एक्सरसाइज हो जाएगा। तो स्टूडेंट को भी काम देना, उनसे सहयोग लेना भी इम्पॉर्टेंट बात होती है, किसमें, प्रिस्क्रिप्टिव में। एंड देन थर्ड है विद्यार्थियों की योग्यताओं, व्यक्तिगत विभिन्नताओं और उपलब्ध साधन एवं परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए शिक्षण तकनीक शिक्षण यानी कि Teaching टेक्निक, व्यूह रचनाओं यानी कि यानी कि Teaching स्ट्रेटेजिक, शिक्षण युक्तियों यानी कि Teaching टैक्टिक, शिक्षण कौशल यानी कि Teaching स्किल तथा पृष्ठ पोषण अथवा प्रतिपुष्टि विधियों यानी कि फीडबैक डिवाइसेस का ठीक प्रकार चयन करना। आ, ये दोनों तो एक साथ नहीं हो पा रहा है फ्रेंड्स, बट यहाँ से आप लोग फिर से समझ लीजिए कि विद्यार्थियों की योग्यताओं को ध्यान में रखना है और जो हम Teaching के लिए जो टेक्निक यूज कर रहे हैं उसे हमें ध्यान में रखना है। Teaching strategic, teaching tactic, teaching skill और फीडबैक डिवाइसेस, ये सब का सही प्रकार से चयन करना। फीडबैक से क्वेश्चंस बहुत बार आते हैं, उसको मैं आप लोग को बाद में समझा दूंगी कि क्या होता है सब कुछ अच्छे से। तो ये सब चीज़ को आप याद रखिएगा कि प्रिस्क्रिप्टिव में ये सब चीज़ का आपको ध्यान रखना है। देन है इस दृष्टि से शिक्षण प्रक्रिया में विद्यार्थी की उपचारात्मक कार्यों से संबंधित भूमिका अध्यापक के साथ पूरी तरह सहयोग करने की होती है। विद्यार्थी से जिस प्रकार के व्यवहार परिवर्तनों की अपेक्षा शिक्षण प्रयत्नों द्वारा की जाती है, उन्हें क्रियात्मक रूप देने के लिए उसे शिक्षण प्रक्रिया में बराबर का साझेदारी बनाना होता है। दैट मीन्स कि पहले जब हम बात किए थे independent variables, dependent variables, intervening variables में, तो उसमें हम बात कर रहे थे कि अगर Dependent variables है तो स्टूडेंट को टीचर्स पे ही डिपेंड होना पड़ेगा, अगर Independent variable है तो टीचर जो हैं खुद जो चीज़ करके आ रहे हैं वो स्टूडेंट को डिलीवर कर रहे थे। यहाँ पे क्या बात हो रहा है कि यहाँ पे <clears throat> विद्यार्थियों से हम हेल्प ले सकते हैं और यहाँ पे विद्यार्थी के व्यवहार, व्यवहार और उनके शिक्षण की प्रयत्नों को भी हम देख रहे हैं, और साथ ही साथ यहाँ पे शिक्षण प्रक्रिया यानी कि जो Teaching नॉट स्किल बोलेंगे बट Teaching का जो डिलीवर करने का जो प्रोसेस है उसमें बराबर का साझेदारी माना जाता है। दैट मीन्स कि यहाँ पे विद्यार्थियों का भी इनपुट है और टीचर्स का भी इनपुट है, दोनों चीज़ की मांग हो रही है, यहाँ पे डिमांड हो रही है, दोनों चीज़ की ही हेल्प हो रही है। जैसे कि हम पहले यहाँ पे भी बात किए थे कि अगर कुछ कहाँ कुछ ऐसे आवश्यक हो तो हम विद्यार्थी से भी ले सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे थर्ड नंबर मूल्यांकन कार्य, दैट मीन्स कि इवेल्युएटिव फंक्शंस। इस श्रेणी में वे सभी कार्य आते हैं जिनके द्वारा निश्चित शिक्षण उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए किए गए सभी प्रकार के उपचारात्मक कार्यों की उपलब्धि का मूल्यांकन किया जाता है। मूल्यांकन मतलब इवेल्युएशन। दैट मीन्स कि इस इसमें वो सारे कार्य आएंगे जिसकी उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए किए गए सभी प्रकार के उपचारात्मक कार्यों की उपलब्धि का मूल्यांकन करना। मतलब जितने भी कार्य हैं, जितने भी वर्क्स हैं, उन सभी का इवेल्युएशन करना। जैसे कि अगर आप हमारे गो थ्रू फाइन आर्ट वाले चैनल देखते हैं तो आपको मालूम होगा कि हम टेस्ट पेपर लेते हैं और टेस्ट पेपर लेने के बाद जो है आ, उसका एक इवेल्युएशन होता है। आ, हम ऐसे आपको समझाते हैं, मान लीजिए कि आप अभी क्लास टेंथ में हैं, क्लास टेंथ में हैं आप, तो आपका सेमेस्टर वन होगा, सेमेस्टर टू होगा, सेमेस्टर तीन होगा, या फिर तीन एग्जाम होते हैं, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि कोई स्टूडेंट फर्स्ट आया, कोई स्टूडेंट सेकंड आया, कोई स्टूडेंट थर्ड आया, ये एक मूल्यांकन हुआ। एक होता है कि रैंकिंग करना। मान लीजिए कि अगर आप आईआईटी में एग्ज़ाम दिए हैं, मान लीजिए आपने आईआईटी में एग्ज़ाम दिए, तो आईआईटी में क्या होता है, रैंकिंग होता है कि आपने कितने रैंक लाए हैं, उस हिसाब से आपकी सिलेक्शन होती है। तो इवेल्युएशन करने की भी एक प्रक्रिया होती है कि, कि हम कैसे उसे इवेल्युएट करेंगे। क्या हम ऐसा भी हो सकता है कि चार पांच टीचर मिल गए हैं और चार पांच टीचर मिल के एक इवेल्युएशन कर दिए। तो ये सब के बारे में भी हम अलग से बात करेंगे। ये भी आप लोग का Teaching aptitude और रिसर्च Aptitude तो पूरा ही डिफरेंट है, रिसर्च Aptitude में पूरा ही थीसिस का बात होता है। तो सारी सारी चीज़ें की हम मूल्यांकन यहाँ पे करेंगे और आप लोग को समझाएंगे अच्छी तरह से। <clears throat> अब हम इसके बाद बात करेंगे, इसमें ही देखिए, हाँ, जब हम मूल्यांकन की बात कर रहे थे तो देख लीजिए क्या आ रहा है कि शिक्षण प्रक्रिया में मूल्यांकन कार्य हेतु विविध मूल्यांकन तकनीकों जैसे निरीक्षण, साक्षात्कार, रेटिंग स्केल, प्रश्नावली, मौखिक, लिखित एवं प्रयोगात्मक परीक्षा और प्रक्षेपी तकनीकों यानी कि प्रोजेक्टिव टेक्निक इत्यादि का प्रयोग किया जाता है। अब देखिए रेटिंग स्केल, अभी हम कहे थे ना कि रैंकिंग का हो सकता है, या फिर हमने आपको कहा कि टेंथ का एग्ज़ाम, तो टेंथ का एग्ज़ाम तो ऑब्वियसली लिखित ही होगा, तो उसमें जो फर्स्ट सेकंड थर्ड आए उससे हम मूल्यांकन कर सकते हैं। एंड then मौखिक यानी कि ऑरल से भी हो सकता है, कुछ प्रश्न पूछ के किया जा सकता है। इस तरह की टेक्निक का हम उपयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट हम टॉपिक की आगे बढ़ रहे हैं, तो कल हमने पहला और दूसरा टॉपिक ख़त्म कर दिया, यानी कि शिक्षण का अर्थ क्या होता है एंड Teaching के नेचर एंड कैरेक्टरिस्टिक्स भी फिनिश कर दी थी। तो अब हम आप लोग के सामने लाए हैं ट्रैक ऑफ Teaching, यानी कि शिक्षक शिक्षण कार्य, शिक्षण के क्या क्या कार्य हैं। तो यहाँ पे देखिए <clears throat> हाँ, आ, शिक्षण कार्य का तात्पर्य उन सभी प्रकार की शिक्षण गतिविधियों से होता है जिन्हें वास्तविक शिक्षण अधिगम परिस्थितियों में एक शिक्षक द्वारा अपने विद्यार्थियों को साथ लेकर संपन्न किया जाता है। तो शिक्षण के कार्य का तात्पर्य ये हो गया कि जो भी गतिविधि होगी Teaching में, उसमें हम शिक्षण अधिगम परिस्थितियों में टीचर के द्वारा अपने विद्यार्थियों को साथ लेके, ठीक है, टीचर प्लस स्टूडेंट दोनों को साथ लेकर संपन्न किया जा सकता है। ये चीज़ कैसे हो सकता है? ये चीज़ इस तरह से हो सकता है, मान लीजिए अभी हम आपको Teaching aptitude ही पढ़ा रहे हैं, यही एग्जाम्पल में ले लिए, और Teaching aptitude में हम आपको मान लीजिए कि टीचर के मीनिंग बता रहे हैं। अब जब हम आपको टीचर की मीनिंग बता रहे हैं तो हम आपको कुछ जब बता रहे हैं और आप भी अगर पढ़ के आ रहे हैं या फिर आपके पास थोड़ी नॉलेज है, तो हम लोग जो साथ में जैसे क्विज टाइप का हो गया या फिर जो डिस्कशन होता है ग्रुप डिस्कशन, तो अगर उसमें अगर मैं कुछ पढ़ा रही हूँ और आप भी अपना कुछ योगदान दे रहे हैं, तो इसमें क्या हो गया कि टीचर का भी अपना अभिप्राय रखें और स्टूडेंट भी अपने अभिप्राय रखें, तो इससे क्या होगा कि शिक्षक द्वारा अपने विद्यार्थियों के साथ लेकर संपन्न किया जा सकता है। तो ये चीज़ भी ट्रैकिंग ऑफ Teaching में माना जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे, इसी के और भी गुण हैं ट्रैकिंग ऑफ Teaching Teaching में, एक ये हो गया। दूसरा है कि शिक्षण कार्य का अभिप्राय शिक्षक द्वारा संपन्न उन सभी शिक्षण अधिगम परिस्थितियों के प्रबंधन या व्यवस्था से होता है जिनके अंतर्गत एक शिक्षक को, देखिए उसके अंतर्गत शिक्षक को क्या-क्या करना चाहिए, जिसके अंतर्गत शिक्षण को शिक्षक और शिक्षार्थी के बीच प्रत्यक्ष अंतःक्रिया यानी कि डायरेक्ट इंटरेक्शन का संचालन करना होता है। जैसे अभी हमने आपके साथ ग्रुप डिस्कशन की बात की, तो अगर हम कुछ पढ़ा रहे हैं और आप कुछ क्वेश्चंस कर रहे हैं, मैं आंसर दे रही हूँ, मैं कुछ क्वेश्चंस कर रही हूँ, आप एक आंसर दे रहे हैं, तो वो डायरेक्ट इंटरेक्शन हुआ। तो देखिए मैं पहले ही आपको ये बात बता दी और यहाँ पे ये बात लिखा हुआ भी है, तो आप लोग को याद रखना है कि Teaching, Teaching ट्रैकिंग में ये चीज़ आपको याद रखना है कि ये सब चीज़ होते हैं। एंड then है कक्षा शिक्षण हेतु अध्यापक को पूर्व तैयारी के रूप में नियोजन तथा शिक्षक तथा शिक्षण अधिगम हेतु आवश्यक सामग्री जुटाने का कार्य करना पड़ता है। ऑब्वियसली अभी मैं Teaching aptitude पढ़ा रही हूँ, मेरी ये सब्जेक्ट भी नहीं है, मैं इसमें मास्टर भी नहीं हूँ, मेरा ये स्पेशलाइजेशन भी नहीं है, फिर भी आप लोग को लग रहा हो कि मैं फ्लुएंट पढ़ा रही हूँ। ऐसा क्यों लग रहा है? क्योंकि कोई भी चीज़ पढ़ाने के पहले अगर मैं खुद पढ़ती हूँ, मेरा कॉन्सेप्ट अगर खुद क्लियर है, तभी हम आपका भी कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं और आपको लेक्चर में अच्छे से डिलीवर कर सकती हूँ। तो कोई भी चीज़ अगर कोई पढ़ा रहा है तो उसके पहले टीचर को खुद उसकी तैयारी करनी पड़ती है, उसके लिए प्रिपरेशन करना पड़ता है और तभी वो एक अच्छे टीचर है। अगर वो प्रिपेयर करके नहीं आएंगे तो वो उतने अच्छे से लेक्चर डिलीवर नहीं कर पाएंगे। और दूसरी बात, ज़रूरी नहीं है कि वो पढ़ के आएंगे तो लेक्चर अच्छे डिलीवर करेंगे ही। अगर वो नए हैं, वो बिल्कुल नए हैं, उनके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है, तो हो सकता है कि उनका डिलीवर अच्छा ना हो, but within two weeks, three weeks और टू मंथ, थ्री मंथ्स में उनका लेक्चर पहले के अनुसार से अच्छा हो जाए। अगर आप हमारे पहले वाले जो चैनल है गो थ्रू फाइन आर्ट, जो जिनको मालूम है कि गो थ्रू फाइन आर्ट मेरा एक चैनल है जिसपे मैं किस चीज़ के बारे में बात करती हूँ, फाइन आर्ट के बारे में, तो उसका अगर आप एकदम पहले का लेक्चर देखिएगा, फर्स्ट लेक्चर, तो वो उतना अच्छा नहीं है, क्योंकि मैं first time YouTube channel open की थी तो डिलीवर करने में मैं थोड़ा हेजिटेट हो रही थी, बट अभी के अगर लेक्चर देखिएगा तो काफ़ी फाइन है और अच्छे हैं, चाहे वो टेक्निकली वाइज हो या फिर वो मेरे वॉइस में हो। तो कोई भी चीज़ का ये चीज़ होता है, फ़र्क पड़ता है कि आपके पास एक्सपीरियंस कितना है। इसीलिए अगर आप एक्सपीरियंस नहीं भी हैं, अगर आप पहले से प्रिपेयर होके आते हैं तो कुछ हद तक आपकी लेक्चर अच्छी होंगी। तो ये बात भी ध्यान रखना है शिक्षण ट्रैकिंग में कि अध्यापक को पूर्व तैयारी करनी है। एंड then <clears throat> तीसरा पॉइंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कक्षा शिक्षण के उपरांत पढ़ाई हुई बातों को अच्छी तरह आत्मसात करने तथा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का मूल्यांकन करने संबंधी कार्य करने पड़ते हैं। तो वही है कि जब कोई भी चीज़ पढ़ा रही है तो उनका मूल्यांकन करना भी बहुत ज़रूरी है, तभी तो हमें हमें मालूम चलेगा ना कि आप कितने पानी में हैं, आपको क्या मैं जो पढ़ाई हूँ याद है भी या नहीं है। इसीलिए टेक्स्ट एग्जाम लिया जाता है, या फिर आप जैसे कि अभी हमने आपको एग्जाम्पल दिए आईआईटी की, या फिर आ, कोई भी एग्ज़ाम आप लीजिए, पीसीएस है, यूपीएससी है, जो भी एग्ज़ाम है, या फिर आप टीजीटी की ही ले लीजिए, nta ugc net की ही ले लीजिए। तो इसलिए तो एग्ज़ाम होती है ना, ताकि इवेल्युएट कर पाएँ कि आप अगर जो मान लीजिए कि nta net में कैसा क्वेश्चन पूछा जाता है, जो आपने बीएफए और एमएफए में पढ़े हैं, जो बैचलर और मास्टर्स में पढ़े हैं, उससे ही क्वेश्चन आते हैं, तो आप उसे पढ़े या नहीं पढ़े हैं तो वहाँ से क्वेश्चन आती है। अगर आप अच्छे से पढ़ें तो ऑब्वियसली आपका NTA UGC NET clear हो जाएगा। तो ये तीन बात बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे आप Teaching ट्रैकिंग में याद रखिएगा, यानी कि शिक्षण कार्य में ये तीन चीज़ आप लोग को बहुत अच्छे से याद रखना है। अब नेक्स्ट है कि शिक्षण कार्य अवस्थाएं एवं संक्रियाएं।
इस इंग्लिश में हो जाएगा teaching task phases and operations. प्रायः शिक्षक द्वारा संपन्न शिक्षण कार्य को उससे जुड़ी हुई विभिन्न संक्रियाओं के संपादन की दृष्टि से तीन अवस्थाओं में विभाजित किया गया है। शिक्षण को तीन अवस्थाओं में विभाजित किया गया। कौन कौन? पूर्व क्रियात्मक चरण नियोजन यानी कि pre active phase planning stage. Second है अंतः क्रियात्मक चरण क्रियान क्रियान्वयन अवस्था यानी कि interactive phase implementation stage. And third है उत्तर क्रियात्मक चरण मूल्यांकन अवस्था, दैट मीन्स कि post active phase evaluation stage. तो फ्रेंड्स आज हम इसके बारे में चर्चा नहीं करेंगे, वीडियो काफ़ी लंबा हो रही है, तो इस इसे हम अपने फोर्थ पार्ट में SHARE करेंगे। इस चीज़ के बारे में अच्छे से बताऊंगी, बट अभी फ़िलहाल आप ये तीन चीज़ याद रखिएगा कि शिक्षण को तीन फेज में डिवाइड किया गया है। अगर आप लोग को एक क्वेश्चन आ जाए कि शिक्षण को डिवाइड किए गए हैं, शिक्षण के अवस्थाओं को या संक्रियाओं को विभाजित किए गए हैं, और तीन मान लीजिए आप लोग के पास पांच ऑप्शन है, प्री एक्टिव है, पोस्ट एक्टिव है, इंटरैक्टिव है। अब यहीं पे मान लीजिए कि इंटरैक्टिव को नॉन इंटरैक्टिव बना के दे दे, इस तरह से कुछ करके दे दे, तो आप लोग को ये तीन चीज़ याद रखना है ताकि आप उस ऑप्शंस में से इसे छांट के सही कर ले। या फिर ऐसा भी एग्जाम्पल आ सकता है कि शिक्षण कार्य के सही संक्रियाओं को पहचाने, यानी कि Teaching के सही ऑप्शंस आप लोग को ढूंढना है और उसमें से तीन ऑप्शंस हो सकता है कि रॉन्ग रहे और एक ऑप्शन सही रहे, और ये एक ऑप्शंस इन तीनों में से ही कोई दिया रहेगा, तो इस तरह से याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स आशा करती हूँ कि आप लोग को मेरी वीडियो बहुत पसंद आई होंगी। अगर पसंद आई है फ्रेंड्स तो आप लोग को मेरी चैनल का नाम तो याद हो ही गया होगा, AtoZfineart है, उसे प्लीज़ जाके Subscribe कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले और वीडियो को LIKE करना बिल्कुल भी ना भूले। अपने फ्रेंड्स के बारे में इस वीडियो को SHARE करें ताकि वो भी इनका लाभ उठा पाएँ और वो भी अपना।